Hello BSc second year student, कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद है आप लोग बहुत अच्छे होंगे। My name is Ashish Giri. आज के इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करेंगे BSc 2nd year Zoology के fourth semester में आपका थ्योरेटिकल पेपर आता है gene technology, immunology and computational biology. Student, इस सेमेस्टर से ऑलरेडी मैं कई सारे वीडियोस अपलोड कर चुका हूं जो कि आपके एग्जाम पेपर के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो अगर आप उन वीडियोस को देखना चाहते हैं तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, या फिर आप चैनल के अंदर जाएंगे आपको एक अलग से प्लेलिस्ट मिल जाएगा। आज के इस वीडियो के अंदर हम कवर करेंगे एक most important topic, polymerase enzyme. Exam paper में कई बार ये लॉन्ग क्वेश्चन में, कई बार शॉर्ट क्वेश्चन में आपसे पूछा जाता है। जनरली शॉर्ट क्वेश्चन में भी आता है और लॉन्ग क्वेश्चन में भी आता है। तो आपको यहाँ पर ध्यान रखना है कि अगर शॉर्ट क्वेश्चन में पूछा जाए तो आपको कितना लिखना है, कौन सा डायग्राम बनाना है। यदि लॉन्ग क्वेश्चन में साढ़े सात नंबर या दस नंबर, ये डिपेंड करता है कि आपका एग्जाम पैटर्न कैसा है। तो अगर लॉन्ग क्वेश्चन में पूछा जाए तो उसमें कितना लिखना है आपको, वो सब मैं इस वीडियो के अंदर आपको बताने वाला हूँ। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन मैं आपको दे देता हूं ताकि आपको चीज़ें समझ में आए। स्टूडेंट, यदि आप आगे चलकर अपनी मास्टर डिग्री बायोटेक्नोलॉजी से कंप्लीट करना चाहते हैं, जेनेटिक इंजीनियरिंग से कंप्लीट, तो यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि जेनेटिक इंजीनियरिंग के अंदर एंटर करने के लिए बेसिक्स कवर होने बहुत ज़रूरी है। जैसे कि डीएनए की स्ट्रक्चर क्या है, फंक्शन क्या है, डीएनए रेप्लिकेशन के सारे टॉपिक कवर होने बहुत ज़रूरी है, तभी आपको अच्छे से जेनेटिक इंजीनियरिंग समझ में आएगी। अदरवाइज आपको बिल्कुल भी जेनेटिक इंजीनियरिंग के अंदर एंटर नहीं करना चाहिए। आपके बेसिक्स कवर होने बहुत ज़रूरी है, नहीं तो नहीं समझ में आएगा आपको। ठीक है, जैसे हम आज Polymerase Enzymes के बारे में पढ़ रहे हैं तो इसके बारे में आपको अच्छी तरह से समझ में आना चाहिए कि Polymerase Enzyme क्या है, और Polymerase Enzyme को समझने के लिए आपका डीएनए का रेप्लिकेशन का जो टॉपिक है वो भी आपको समझ में आना चाहिए। ठीक है, तो चलिए स्टूडेंट वीडियो को स्टार्ट करते हैं। हेडिंग डाल लीजिए DNA Polymerase Enzyme. यदि आप लोग बीएससी के कॉन्सेप्ट को हिंदी में समझना चाहते हैं तो आप इस चैनल से जुड़ सकते हैं। डीएनए पॉलीमरेजेस वे एंजाइम हैं जो कि वृद्धि करते हुए डीएनए स्ट्रैंड्स में न्यूक्लियोटाइड को जोड़ने का कार्य करते हैं। जिस समय डीएनए रेप्लिकेशन होता है, जब डीएनए ग्रोथ करता है, वृद्धि करता है, तो उस समय डीएनए स्ट्रैंड्स में न्यूक्लियोटाइड को जोड़ने का काम कौन करता है? DNA polymerase enzyme. इनमें जो है अटैचमेंट के लिए तीन साइट्स होती हैं, राइट। डीएनए पॉलीमरेज में अटैचमेंट के लिए तीन जो है साइट्स होती हैं, जिनका नाम है, नंबर फर्स्ट साइट है टेम्पलेट साइट, जिससे कि टेम्पलेट डीएनए अटैच होता है। दूसरा है फाइव प्राइम ट्राइफॉस्फेट साइट, जिस पर डीऑक्सीराइबोन्यूक्लियोटाइड फाइव प्राइम ट्राइफॉस्फेट जुड़ता है। नंबर थर्ड पर आता है प्राइमर टर्मिनस साइट्स, जिस पर डीएनए प्राइमर का थ्री हाइड्रोक्सिल ग्रुप सिरा जुड़ा रहता है। डीएनए पॉलीमरेजेस का संबंध फाइव प्राइम फॉस्फेट सिरे से थ्री प्राइम हाइड्रोक्सिल सिरों की ओर प्राइमर डीएनए से डीऑक्सीराइबोन्यूक्लियोसाइड ट्राइफॉस्फेट न्यूक्लियोटाइड्स के संकलन यानी उसके अटैचमेंट से होता है। डीएनए रेप्लिकेशन में तीन प्रकार के DNA Polymerase Enzyme पार्टिसिपेट करते हैं। तो यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि ये जो DNA Polymerase Enzyme है, बेसिकली ये क्या करता है, जिस समय डीएनए रेप्लिकेशन होता है तो ये वृद्धि करते हुए डीएनए स्ट्रैंड्स में न्यूक्लियोटाइड को जोड़ने का काम करते हैं। जैसा कि हमें पता है डीएनए की स्ट्रक्चर में ये न्यूक्लियोटाइड के बने होते हैं। तो डीएनए की अगर आप बेसिक स्ट्रक्चर जानते हैं तो सारी चीजें आपको समझ में आएंगी।
तो डीएनए रेप्लिकेशन में तीन प्रकार के DNA polymerase enzyme पार्टिसिपेट करते हैं, DNA polymerase first, polymerase second, polymerase third, right. सबसे पहले हम डिस्कस करते हैं डीएनए पॉलीमरेज फर्स्ट एंजाइम के बारे में। तो इस एंजाइम का अध्ययन ई कोलाई, जो ई कोलाई बैक्टीरिया होता है, उसमें विस्तार से किया गया है। यह लगभग गुलाब होता है तथा इसका व्यास 6.5 nm तक होता है। यह लगभग 1000 एमिनो एसिड से बनी एकल पॉलीन्यूक्लियोटाइड श्रृंखला का बना होता है तथा इसका मॉलिक्यूलर वेट 1,50,000 होता है। इसमें एक सल्फाइड्रोक्सिल ग्रुप, एक इंटरचेन डाइसल्फाइड तथा एक्टिव साइट पर जिंक का एक मॉलिक्यूल होता है। वास्तव में डीएनए पॉलीमरेज फर्स्ट मॉलिक्यूल एक जटिल संरचना है, यानी कि एक बहुत ही कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर है, जिसमें आप लोग सिंपली देख सकते हैं DNA polymerase three prime to five prime exonuclease तथा five prime to three prime exonuclease sites होते हैं। ये आप लोग डीएनए पॉलीमरेज फर्स्ट का डायग्राम देख सकते हैं। स्पेसिफिक बाइंडिंग साइट्स को दिखाते हुए डीएनए पॉलीमरेज फर्स्ट का एक मॉलिक्यूल, ये जो मॉलिक्यूल आप लोग देख रहे हैं ये डीएनए पॉलीमरेज फर्स्ट का मॉलिक्यूल है। इसमें स्पेसिफिक बाइंडिंग साइट्स को भी दर्शाया गया है, जैसे यहाँ पर देखेंगे ये है exonuclease site, five prime to three prime direction में ये जो है एक्सोन्यूक्लियस साइट है। ये जो आप लोग साइट देख रहे हैं ये साइट है डीऑक्सीराइबोन्यूक्लियोसाइड five prime triphosphate site, right. इसके बाद ये जो आप लोग देख रहे हैं ये प्राइमर टर्मिनल साइट्स होती है, ये इसमें प्राइमर साइट्स होती है, ये इसमें टेम्पलेट साइट्स होती है। तो इस प्रकार से student DNA polymerase first molecule की स्ट्रक्चर को देखने के बाद, उसके डायग्राम को देखने के बाद हमने उसमें किस प्रकार के साइट्स देखे, उनके क्या फंक्शन है। तो डीएनए पॉलीमरेज फर्स्ट के गोलाभ मॉलिक्यूल पर पांच स्पेसिफिक बाइंडिंग साइट्स होते हैं। नंबर फर्स्ट है टेम्पलेट साइट के संलग्न के लिए, यानी उसके अटैचमेंट के लिए टेम्पलेट साइट्स होती हैं, और डीएनए के प्राइमर एंड के अटैचमेंट के लिए टेम्पलेट साइट्स होती हैं। इसके बाद प्राइमर के थ्री हाइड्रोक्सिल टर्मिनस के लिए इसमें प्राइमर टर्मिनस साइट्स होती है, और डीऑक्सीराइबोन्यूक्लियोटाइड फाइव प्राइम ट्राइफॉस्फेट के लिए इसमें जो है फाइव प्राइम ट्राइफॉस्फेट साइट्स होती है। वृद्धि करती हुई यानी कि ग्रोथ करती हुई चैन के पथ में five prime to three prime exonuclease activity के लिए इसमें five prime to three prime direction के लिए एक्सोन्यूक्लियस साइट्स होती है, जैसा कि हमने यहाँ पर डायग्राम में भी देख लिया है। तो इसमें पांच स्पेसिफिक बाइंडिंग साइट्स होती हैं। इसके फंक्शन क्या होते हैं उसके बारे में भी आप लोग देख सकते हैं। फंक्शन पहले यह माना जाता था कि डीएनए पॉलीमरेज फर्स्ट डीएनए रेप्लिकेशन का कार्य करता है, किंतु यह रेप्लिकेशन के समय अनेक शोधन कार्य भी करता है। अतः यह बहुउद्देशीय एंजाइम है। इसका संबंध जो है वो निम्नलिखित प्रकारों से है, यानी कि सिर्फ ये रेप्लिकेशन में नहीं बाकी और भी कई सारी चीजों में हेल्प करता है। Number first, five prime to three prime polymerase activity. यह five prime to three prime direction में पॉलीन्यूक्लियोटाइड श्रृंखला की वृद्धि के लिए डीएनए की पॉलीन्यूक्लियोटाइड श्रृंखला के थ्री हाइड्रोक्सिल सिरे पर मोनोन्यूक्लियोटाइड यूनिट के जुड़ने को उत्प्रेरित करता है। एक शुद्ध डीएनए पॉलीमरेज फर्स्ट एंजाइम का प्रत्येक मॉलिक्यूल एक मिनट में लगभग 1000 न्यूक्लियोटाइड को जोड़ता है। डीएनए पॉलीमरेज फर्स्ट एंजाइम का सेकंड फंक्शन है 5 prime to 3 prime exonuclease activity. यह डीएनए की मरम्मत के समय 5 prime to 3 prime direction exonuclease activity को उत्प्रेरित करता है। इस क्रिया में यह क्षतिग्रस्त जो बेस पेयर्स होते हैं उसको निकाल करके अलग कर देता है। यह प्रत्येक ओकाजाकी फ्रेगमेंट के 5 प्राइम सिरे पर डीएनए रेप्लिकेशन में प्रयुक्त होने वाले आरएनए प्राइमर्स के सेगमेंट्स को निष्कासन को उत्प्रेरित करके डीएनए न्यूक्लियोटाइड्स को जोड़ता है। नंबर थर्ड फंक्शन इसका 3 प्राइम टू 5 प्राइम दिशा में यानी डायरेक्शन में एक्सोन्यूक्लियेज की प्रूफ रीडिंग सक्रियता, यानी कि यहाँ पर ये 3 prime to 5 prime proof reading exonuclease activity करता है, यानी कि simply polymerase first proof reading करके चैन में से एक त्रुटियों को यानी जो एरर होती है उसको दूर करता है, यानी कि गलत न्यूक्लियोटाइड के स्थान पर सही न्यूक्लियोटाइड को जोड़ता है, राइट। यानी कि स्टूडेंट जिस समय डीएनए रेप्लिकेशन होता है तो उसमें कई बार होता है कि गलत न्यूक्लियोटाइड भी जुड़ जाते हैं, तो उसको प्रूफ रीडिंग के जरिए सही न्यूक्लियोटाइड को भी ये जोड़ता है। अब हम बात करते हैं डीएनए रेप्लिकेशन में पार्टिसिपेट करने वाले सेकेंड Polymerase Enzyme के बारे में, जिसका नाम है डीएनए पॉलीमरेज सेकेंड। यह लगभग एक लाख बीस हज़ार डाल्टन मॉलिक्यूलर वेट वाला एक छोटा सा एंजाइम है। इसका जो बायोलॉजिकल इंपॉर्टेंस का निश्चित ज्ञान नहीं है। यह पॉलीन्यूक्लियोटाइड चैन में ऐसे खाली जो गैप्स को भर करके जिनमें 100 से कम न्यूक्लियोटाइड होते हैं डीएनए की मरम्मत करता है। न्यूक्लियोटाइड्स केवल 5 प्राइम टू 3 प्राइम डायरेक्शन में ही जुड़ते हैं। पॉलीमरेज सेकेंड लंबे स्ट्रैंड्स को रेप्लिकेट नहीं कर सकता, यह केवल डीएनए डुप्लेक्स के गैप्स को ही भर सकता है, राइट। तो आपने देखा इसका मेन काम क्या है, ये जो है डीएनए डुप्लेक्स के गैप्स को भर सकता है। अब हम बात करते हैं student DNA polymerase third enzyme के बारे में, जो कि एक मोस्ट इंपॉर्टेंट एंजाइम है इन तीनों एंजाइमों में से। तो डीएनए पॉलीमरेज थर्ड के बारे में आइए जानकारी लेते हैं और उसके डायग्राम को भी देखते हैं। तो ये दोनों डायग्राम मोस्ट इंपॉर्टेंट है, राइट। शॉर्ट क्वेश्चन में आपको कितना लिखना है, बहुत ही कम। आगे जो मैंने आपको पढ़ाया था उसमें बस थोड़ा सा लिखना है, लेकिन लॉन्ग क्वेश्चन में सब आपको लिखना है। देखिए डीएनए पॉलीमरेज थर्ड एंजाइम के बारे में आपको लिखना है कि इस एंजाइम की खोज टी कॉरनबर्ग तथा एम एल गेफ्टर ने 1972 में की थी। तीनों पॉलीमरेज में से यही सर्वाधिक बड़ा और अत्यंत यानी बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेक्स एक्टिव एंजाइम है। इसका मॉलिक्यूलर वेट लगभग जो है 9 लाख होता है तथा इसमें 18 से 20 सब यूनिट होते हैं। रेप्लिकेशन में इसकी प्रमुख भूमिका होने के कारण पॉलीमरेज थर्ड को रेप्लिकेज भी कहते हैं। इसमें एक उत्प्रेरक सब यूनिट तथा कम से कम 9 से 12 विभिन्न सब यूनिट होते हैं जो डीएनए रेप्लिकेशन के समय अलग अलग कार्य करते हैं। इनमें से कुछ सब यूनिट जैसे beta, gamma, delta, epsilon, theta या जाई, ये सब इसमें कुछ सब यूनिट होते हैं। ये जो आप लोग सिंपली डायग्राम देख रहे हैं ये है DNA polymerase third holo enzyme, जिसमें आप लोग देखेंगे primary enzyme complex involve in prokaryotic DNA replication. ये जो है प्राइमरी एंजाइम कॉम्प्लेक्स होता है जो कि प्रोकैरियोटिक डीएनए रेप्लिकेशन में इन्वॉल्व रहता है। इसके बाद स्टूडेंट आप लोग लिखेंगे पॉलीमरेज थर्ड का बीटा सब यूनिट पैतृक डीएनए के प्राइमर स्ट्रैंड से जुड़ता है। इसे हम कोपोलीमरेज थर्ड भी कहते हैं। इन सब यूनिट में से चार सब यूनिट पेयर में एक डोनट शेप स्ट्रक्चर बनाते हैं जो कि क्लैम्प के रूप में डीएनए के चारों ओर लगा रहता है। प्रत्येक डाइमर कोर एंजाइम के साथ मिलकर के एक स्लाइडिंग क्लैम्प का कार्य करता है।
इस पर से होकर के holo enzyme polymerase third template DNA strands पर एक न्यूक्लियोटाइड से दूसरे न्यूक्लियोटाइड पर जुड़ता हुआ सिरे पर पहुंचता है। इससे पॉलीमरेज थर्ड की एक्टिविटी फाइव लाख तक बढ़ जाती है। प्रूफ रीडिंग एवं पॉलीमर यानी बहुलकता की सक्रियताएं एक्टिविटी जो होती है वो अल्फा एप्सिलॉन सब यूनिट में होती है। थीटा सब यूनिट अल्फा तथा एप्सिलॉन से जुड़ करके कोर Polymerase Enzyme बनाता है। इसके बाद देखेंगे student gamma delta chi and xi unit मिल करके क्लैंप लोडिंग कॉम्प्लेक्स बनाते हैं। एक क्लैंप लोडिंग कॉम्प्लेक्स में पांच प्रकार के छह सब यूनिट होते हैं। दोनों कोर पॉलीमरेज साई के डाइमर से जुड़े रहते हैं। यह डाइमेरिक पॉलीमरेज एक सिंगल क्लैंप लोडिंग कॉम्प्लेक्स से जुड़ करके डीएनए पॉलीमरेज थर्ड बनाता है। तो आज के इस वीडियो के अंदर स्टूडेंट हमने डिस्कस किया DNA Polymerase Enzyme के बारे में, उसके टाइप्स के बारे में, उसमें डायग्राम्स के बारे में, उसके फंक्शन के बारे में। धीरे धीरे नेक्स्ट वीडियो के अंदर हम सारे जेनेटिक इंजीनियरिंग से रिलेटेड सभी टॉपिक्स को कवर करेंगे। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें अगर आपको इसी तरह की और भी वीडियोस चाहिए तो। मिलते हैं स्टूडेंट नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, tata.
Like I'm always waiting. I.